सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और आज हम prashnavali 5.1 का प्रश्न एक हल करना सीखेंगे। प्रश्न एक के अंदर एक स्थिति दी गई है तो इसको देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित स्थितियों में से किन स्थितियों में संबद्ध संख्याओं की सूची एपी है और क्यों। तो यहाँ पे पहली स्थिति हमें दी गई है, ठीक है। क्या दी गई है भाई? प्रत्येक किलोमीटर के बाद का टैक्सी का किराया, जबकि प्रथम किलोमीटर के लिए किराया पंद्रह रुपये है और प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर के लिए किराया आठ रुपये है। कैसे करेंगे इस समस्या को हल? देखो, अगर इस चीज को थोड़ा सा अगर आप समझ लोगे तो जल्दी से कर पाओगे। देखो कैसे समझना है। देखो यहाँ पे लिखा है कि प्रत्येक किलोमीटर के बाद टैक्सी का किराया निकालना है, जबकि प्रथम किलोमीटर के लिए किराया पंद्रह रुपये है। यानी कि अगर तुम बिंदु ए से बिंदु बी तक जा रहे हो तो जो पहला किलोमीटर टैक्सी ड्राइवर आपको ले जाएगा उसका किराया वो बोलेगा कि पंद्रह रुपये लगेंगे ही लगेंगे। उसके बाद तुम प्रत्येक किलोमीटर जाओगे, यानी कि अगला दूसरा किलोमीटर जाओगे, तो फिर वो कह रहा है कि हर किलोमीटर के आठ आठ रुपये बढ़ते जाएँगे, यानी हर किलोमीटर जाओगे तो आठ रुपये फिर बढ़ जाएँगे। यानी कि प्रथम किलोमीटर का किराया पंद्रह है तो अगले दूसरे किलोमीटर का किराया पंद्रह रुपये तो हो ही गया, प्लस उसमें आठ जुड़ जाएगा। फिर अगले तीसरे किलोमीटर का किराया यानी तीन किलोमीटर टोटल का किराया कितना हो जाएगा, पंद्रह प्लस आठ तो लग ही गया, उसमें आठ और जुड़ जाएगा। तो ये एपी बनती जाएगी और एपी बनी भी है कि नहीं बनी है वो भी पता चल जाएगा। तो चलो देखें इसको हल बहुत ही सिंपल तरीके से करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे हल, और जिस तरीके से बोर्ड एग्जाम में करना है मैं उसी तरीके से करवा रहा हूँ, तो बिल्कुल निष्फिक्र होके नोट्स बना सकते हो। पहले लिखोगे तुम प्रथम किलोमीटर का किराया। तो प्रथम किलोमीटर यानी प्रथम किलोमीटर के लिए किराया कितना दिया गया है, पंद्रह रुपये। तो एग्जाम में यहीं से स्टार्ट करना, प्रथम किलोमीटर के लिए किराया कितना दिया गया है, पंद्रह रुपये। तो यहाँ पे तुम लिख लेना कि पंद्रह रुपये जो है ये प्रथम किलोमीटर के लिए किराया हमें दिया गया है। इसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर के लिए किराया कितना है, आठ रुपये। तो ये जो है प्रति किलोमीटर अतिरिक्त किराया है, तो क्योंकि प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर के लिए किराया है तो यहाँ पे नीचे लिख सकते हो प्रति किलोमीटर अतिरिक्त किराया, और प्रति किलोमीटर अतिरिक्त किराया कितना है बेटा, आठ। तो आठ रुपये लिख लो। बताओ इतना बन जाएगा ना। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर कर देना बेटा, और इतना बन जाएगा कि नहीं कमेंट में बता देना। तो प्रति किलोमीटर जो दिया गया है वही तो लिखा है। तो इस हिसाब से इस स्थिति में संख्याओं की जो सूची है वो निम्न प्रकार बनेगी। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि जो स्थिति हमें दी गई है तो इस स्थिति, इस स्थिति में, ये आपको लिखना है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। इस स्थिति में जो संख्याओं की सूची है, यहाँ पे हमने लिख दिया कि इस स्थिति में संख्याओं की सूची कैसे बनेगी, उसको पढ़ना पड़ेगा तो बना लोगे, ठीक है। इस स्थिति में संख्याओं की सूची इस प्रकार होगी, इस प्रकार होगी। कैसे होगी आइए देखते हैं। देखो सिंपल सी बात है, संख्याओं की सूची इस प्रकार होगी, जैसे पहले किलोमीटर का किराया पंद्रह है तो ठीक है भाई, पहला, पहले किलोमीटर के लिए पंद्रह रुपये ले लो। चलो ड्राइवर ने कहा कि एक किलोमीटर जाओगे तो पंद्रह रुपये तो लगेंगे। अगले दूसरे किलोमीटर जाओगे तो ड्राइवर बोलता है कि पंद्रह रुपये तो हो ही गए हैं आपके, अब हर किलोमीटर आगे बढ़ोगे तो उसमें आठ जुड़ते जाएंगे, यानी पंद्रह प्लस आठ, यानी तीसरे जो किलोमीटर जाओगे तो उसमें क्या होगा कि पंद्रह प्लस आठ तो हो ही गए हैं, उसमें आठ और लग जाएंगे आपके। फिर चौथे किलोमीटर जाओगे तो क्या हो जाएगा, ड्राइवर बोलेगा कि पंद्रह प्लस आठ प्लस आठ तो हो ही गए हैं, क्योंकि तीन किलोमीटर चला आया आप, उसमें आप चौथे किलोमीटर में आठ और जोड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर के लिए आठ रुपये लगेगा, ठीक है। तो ये संख्याओं की सूची बन जाएगी और फिर इसके बाद इसी तरीके से आठ आठ बढ़ते जाएंगे। पहले कितने, पंद्रह, फिर पंद्रह में कितने जुड़ेंगे, आठ, फिर जो कुछ हो गया है उसमें भी कितने जुड़ जाएंगे, आठ, फिर जो कुछ हो गया है उसमें भी कितने जुड़ जाएंगे, आठ, यानी आठ जोड़ते चलो। चलो इसको कैलकुलेट कर लो, पंद्रह ज्यों का त्यों, पंद्रह में आठ जोड़ोगे बेटा तो तेईस आएगा, ठीक है। फिर पंद्रह आठ और आठ तीनों चीज़ों को जोड़ दोगे तो इकतीस आ जाएगा। फिर पंद्रह आठ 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 जोड़ दोगे तो बेटा उनतालीस आ जाएगा। तो ये बेटा तुम्हारी एक एपी आ जाएगी। तो यह एक समांतर श्रेणी है क्योंकि इनके बीच में आठ आठ का अंतर दिख ही रहा है। तो नीचे लिखोगे कि यह सूची एक समांतर श्रेणी है। कैसा लिखोगे, यह सूची क्या है, यह सूची एक समांतर श्रेणी है। तो इसी तरीके से तुम्हें लिख लेना है कि यह सूची एक समांतर श्रेणी है, ठीक है। अब सब समांतर श्रेणी है क्योंकि इसका सारबंध क्यों है समांतर श्रेणी, बता भी सकते हो, बोर्ड एग्जाम में अच्छे अंक मिलेंगे कि क्योंकि इनके बीच का जो अंतर है ना बेटा, क्योंकि इनके बीच का अंतर, इनके बीच का अंतर समान है, कितना है, बीच का अंतर आठ है। या आप ये भी लिख सकते हैं क्योंकि सार्वांतर आठ है। तो ये हो गया अपना स्थिति पहला का सवाल, ठीक है। तो कोचिंग से जो भी आपकी ऑफलाइन कोचिंग लग रही है उसके बाद आप टाइम निकाल के इनको देख देख के अच्छे से स्टडी कर सकते हो। बहुत ही छोटे छोटे वीडियोस मैं आपके लिए बना रहा हूँ ताकि आपका टाइम कम से कम लगे।
मैं इस चीज़ को समझ पा रहा हूँ कि टाइम कम से कम आपके पास होता है स्कूल और कोचिंग के अलावा, फिर भी आपको गणित सीखनी है तो आप सीख सकते हो, ठीक है। तो ये बना दिया, स्क्रीनशॉट ले लो इसका सभी का, ठीक है। और भी वीडियो चाहिए तो कमेंट ज़रूर किया करो, कमेंट करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है, आपके लिए वीडियोस बनाते रहेंगे। तो इस वीडियो में जो भी अच्छा लगा हो, जो पार्ट भी आपको अच्छा लगा हो, वो आप कमेंट कर देना। और ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना या यूट्यूब पे सर्च कर लेना Free Online coaching, आपको चैनल का नाम है Free Online coaching, सब कुछ मिल जाएगा। अब हम स्थिति दो करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो चलिए चलते हैं। Thank you.